सभी शिक्षकों को मेरा नमस्कार। निष्ठा प्रशिक्षण में जैसे आप जानते हैं कि सभी अध्यापकों को नवंबर माह में तीन कोर्स करने हैं। उनमें से जो मॉड्यूल टेन है वह है विद्यालय आधारित आकलन। तो अब हम इस मॉड्यूल के प्रश्न उत्तरी को यहाँ पर सॉल्व करेंगे और देखेंगे कि हम कैसे 20 में से 20 अंक यहाँ पर प्राप्त कर सकते हैं। हम प्रश्नोत्तरी को हल करते हैं। तो पहला प्रश्न जैसे आपके सामने स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है, तो इसका उत्तर हमारा आना चाहिए विद्यार्थियों में शैक्षिक परिवर्तनों के बारे में व्यवस्थित रूप से सूचना एकत्रित करना। जो दूसरा प्रश्न आ रहा है हमारा, तो इसका उत्तर हमारा आना चाहिए विद्यार्थी प्रगति के बारे में प्रश्नों का एक समूह जिनका वे अध्ययन करते हैं। इस प्रश्न का जो हमारा उत्तर आएगा वो आएगा एमसीक्यू माध्यमिक स्तर पर ऑनलाइन आकलन का। इसके बाद कथन एक और कथन दो, इसमें दो दे रखे हैं। कथन एक का कथन दो जो व्याख्या करता है सही, उसके बारे में यहाँ पे बताया गया है, जिसमें हमारा उत्तर आएगा पहला वाला कथन एक और कथन दो दोनों सही है, कथन दो कथन एक का सही व्याख्या करता है। शिक्षक नीति आकलन से विद्यार्थी नीति आकलन, इसका जो हमारा उत्तर आना चाहिए वह है वृहद स्तरीय मानकीकृत परीक्षण आदि से। इसके बाद राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के अनुसार बोर्ड की परीक्षाओं में बदलाव होगा दक्षता आधारित प्रश्न के माध्यम से। इसके बाद अगला प्रश्न है कथन एक और फिर कथन दो आएंगे। रूब्रिक मानदंडों का एक व्यापक समूह है, तो इसका उत्तर यहाँ पे दिया हुआ है कि यह उससे मैच करता है कि नहीं, तो इसका उत्तर आएगा पहला वाला कथन एक सही है लेकिन कथन दो गलत है। विश्व विश्वसनीयता के साथ अंक अंकन, इसका जो हमारा उत्तर आएगा वो असंरचित निबंध आएगा। निम्नलिखित में से विचारात्मक वाले का जो प्रश्न है इसका उत्तर हमारा आना चाहिए रूब्रिक, तो रूब्रिक इसका आंसर आएगा। और इसके बाद हम अगले प्रश्न पे चलेंगे। निम्नलिखित में से किसकी बजाय योग्यताएं मिश्रित श्रेणी के अंतर्गत रखी गई हैं, तो इसका आएगा प्रत्यास्मरण एवं समझना। इसके बाद फिर अगला प्रश्न है, शिक्षा में आंकलन शामिल नहीं है, तो इसका उत्तर आएगा अधिगम प्रतिफलों का विकसित वाला। शिक्षण अधिगम एवं आकलन प्रक्रिया में प्रौद्योगिकी का समावेशन, तो इसका उत्तर हमारा आना चाहिए बहुआयामी और किसी भी स्वयंकार आकलन के माध्यम से अधिगम। इसके बाद निम्नलिखित में से कौन सा रूब्रिक का मानदंड पैरामीटर नहीं है, तो इसका उत्तर हमारा आना चाहिए बहुविकल्पीय प्रश्न। इसके बाद है रूब्रिक के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है, तो इसका उत्तर हमारा आएगा शिक्षक और विद्यार्थी को मिलकर रूब्रिक का निर्माण निर्माण करना चाहिए।
अगला प्रश्न है, विद्यालय आधारित आकलन मुख्यतः के सिद्धांत पर आधारित है। विद्यालय में शिक्षक अपने शिक्षार्थियों की क्षमताओं को वाला उत्तर इसका आएगा। निम्नलिखित रूब्रिक में से कौन सा उपयोग उपयोग किया जाएगा? तो इसका उत्तर हमारा आना चाहिए केवल एक ढांचा डैश फ्रेम, ये हमारा उत्तर आना चाहिए। उसके बाद एक प्रकार का आकलन कार्य क्या है जिसमें विद्यार्थी अपने स्वयं के उपलब्धि पर चिंतन करते हैं, तो इसका आंसर हमारा आना चाहिए स्व आकलन। माध्यमिक स्तर पर आप आकलन रणनीति के रूप में केस अध्ययन का उत्तर हमारा आना चाहिए। यह विद्यार्थियों के अनुसंधान चिंतनशील परिचर्चा में संकलन व शामिल करता है। इसके बाद अगला प्रश्न है, तो इसका उत्तर हमारा आना चाहिए ज्ञान आधारित सूचना का पुनरुत्थान। इसके बाद हम अगले प्रश्न पे चलते हैं। इस प्रश्न का उत्तर हमारा आएगा उपलब्धि आधारित आकलन का, तो इसका उत्तर है विद्यार्थी ज्ञान कौशल। अब हम अपने आंसर्स चेक कर लेते हैं। तो हमने 20 में से 20 किए। अब हम इसे सबमिट।